Hello my cuties, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश हैं और अपनों के साथ सुरक्षित हैं। आज की रीडिंग में एक बार फिर से हम चेक करेंगे आपके पर्सन की करंट एनर्जी। देखते हैं इस वक्त आपके पर्सन के दिमाग में क्या चल रहा है, क्या सोच रहे हैं वो, आने वाले टाइम में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो अपने पर्सन से। ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आपके रिश्ते में अब अगला पड़ाव क्या होगा, क्या होगा आप दोनों का। आप जवाब जानने के लिए बहुत ज़्यादा बेकरार हो और मैं आपकी रीडिंग करने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड। तो चलिए शुरुआत से शुरू करते हैं आज की रीडिंग, जो कि बहुत होगी स्पेशल। चलिए अपने पर्सन का नाम लेते रहिए। Temperance, judgement, magician, okay, Taurus, Virgo, Capricorn, यहाँ पे लिब्रा, जेमिनाई, ठीक है, मुझे बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। आपकी एनर्जी हो सकती है ये। मैजिशियन का कार्ड आ गया है। The tower, tower moment मुझे यहाँ पे बखूबी नज़र आ रहा है। कार्ड्स को थोड़ा सा सेंटर में ले लेते हैं। ओके, दो कार्ड्स और दीजिए। The hangman, बहुत सारी एंडिंग है यहाँ पे, ठीक है। The star का कार्ड, एक्वेरियस, ये सारे स्पेशल साइंस हैं जो मैंने आपको बता दिए। देखिए आपके पर्सन की अगर मैं करंट एनर्जीज़ को पिक करूं, आज की जो एनर्जी है वो काफ़ी ज़्यादा ऐसी है जैसे कि देखो, सबसे पहले मुझे ये दिखाई दे रहा है आपके पर्सन हो सकता है कोई भी साइन हो, पर आप ज़्यादातर जो व्यूवर्स देख रहे हैं वो वाटर साइन है, ठीक है। इसी वजह से आपके लिए इमोशंस, आपके लिए प्यार, आपके लिए जो भी फीलिंग्स है, अपनों के साथ रिलेशनशिप मेंटेन करना, सबके साथ अच्छा रखना, आप अपने फैमिली से बहुत ज़्यादा क्लोज़ हो। मैं अपने व्यूवर्स के बारे में बता रही हूँ। और थोड़ी सी भी अनबन होती है या किसी के साथ कोई बहस होती है, लड़ाई होती है, तो वो चीज़ आपको पूरे दिन अफेक्ट करती है। जो भी चीज़ आपसे रेजोनेट करे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे न्यू रीडिंग करके लिखा होगा, उसको देख के ज़रूर जाना, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, आप सभी के लिए जो सरप्राइज़ है वो ओवर हुआ।
मेरा एक न्यू चैनल है, उस पर जाके आप वीडियोस देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने pick a card readings upload करनी शुरू कर दी है। तो I am very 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 happy to announce with you all that इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस चैनल का आपको लिंक मिल जाएगा। न्यू वीडियोस आनी शुरू हो गई है, वहाँ पे शॉर्ट्स भी आ रहे हैं डेली एनर्जी चेक करने के लिए। आपको बताती हूँ आपके पर्सन की तरफ से क्या मैसेजेस है। शॉर्ट जो readings होती है वो भी आ रही है, लॉन्ग भी आ रही है, तो उसको जाके ज़रूर से देख लीजिएगा। नाम है आकाशिक हिंदी टैरो। आशा करती हूँ जैसे आपने मेरे दोनों चैनल्स को प्यार दिया, पहला है Tarot Treats, दूसरा है सोलमेट्स टैरो और तीसरा है आकाशिक हिंदी टैरो। तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस आनी शुरू हो गई हैं और आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, देख कर ज़रूर जाना, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि टावर मोमेंट है, है ना, टेम्परेंस है, जजमेंट है, हैंगमैन है, the star है और मैजिशियन है। सबसे पहले बताना चाहूँगी, आप दोनों के बीच में ना कुछ छोटी-छोटी बातें ऐसी हुई हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसकी वजह से आप दोनों ही एक दूसरे से नाराज़ हो, बहुत ज़्यादा खफा हो। और धीरे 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 करके इतना करीब होने के बाद भी आप दोनों के बीच में एक दूसरे को लेके बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग होती गई, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन है। पर यहाँ पे नफ़रत मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगी, नफ़रत तो किसी भी केस में नहीं हुई है, पर ऐसा लगता है कि ये जो लड़ाई है, ये जो जंग है वो बहुत पुरानी है और बहुत काफ़ी टाइम से आप दोनों के बीच में जो प्रॉब्लम आई है वो धीरे धीरे करके इतनी ज़्यादा बड़ी हो गई है कि उसको संभालना मुश्किल हो गया है। ऐसा लग रहा है कि बहुत पुरानी बात है, आप दोनों हो सकता है कि लगभग दस साल से या दस साल से ऊपर से एक दूसरे को जान रहे हो, ठीक है। और पहले पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, पहले ऐसा लगता था आप दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट हो और दोनों जैसे जैसे कहते हैं ना टॉम एंड जेरी जैसे लड़ते भी रहते हो, तो एक तरीके से लोग आपको एज अ कपल देखने लगे थे। पर आप रिलेशनशिप में बाद में आए हो, आपको लगा क्यों ना इसको और ज़्यादा गहरा बनाया जाए, तो आप दोनों को एक दूसरे से प्यार हो ही गया। मुझे लगता है कि सबसे पहले आपके पर्सन ने आपको अप्रोच किया था तो आप कहीं ना कहीं राज़ी नहीं थे रिलेशनशिप के लिए, पर धीरे धीरे उनका प्यार देख के आपको भी ऐसा लगा कि हाँ, हम एक दूसरे के लिए परफेक्ट हैं और एक दूसरे के साथ अच्छी तरीके से बैलेंस कर सकते हैं, ब्लेंड कर सकते हैं। क्योंकि एक चीज़ मैं बता दूं, आप दोनों एक जैसे बिल्कुल भी नहीं हो। एक नॉर्थ पोल है तो एक साउथ पोल है, ठीक है। एक शांत है तो एक बहुत बड़बोले हैं, दूसरा एक गुस्से वाले हैं तो एक एक जो है वो बहुत ही you know कुछ भी कह लो उनको, मारो वारो कुछ भी करो <laughs> उनकी मुझसे आवाज़ नहीं निकलती। तो ये जो चीज़ें हैं, एक तो अपोजिट अट्रैक्ट, मैं बताती हूँ, दोनों को एक दूसरे की खूबियाँ भास ही गई। पर कभी-कभी क्या होता है कि जब कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, ठीक है, मनमुटाव होता है, तब दोनों एक दूसरे से बहुत अलग चले जाते हो। पास हो तो बिल्कुल ऐसे हो, दूर हो तो बिल्कुल एक इधर एक इधर, मतलब दोनों एक दूसरे से दूर, कोई किसी को फूटी आंख नहीं सुहाता। ऐसा लग रहा है कि जब आप दोनों के बीच में कभी भी कोई आर्ग्यूमेंट हुई है तो ना आप कम हो ना ये पर्सन कम है, ठीक है। वैसे अगर ये शांत है तो इस पर्सन की ज़बान बहुत लंबी बढ़ गई आपके सामने, और आपकी ज़बान के तो क्या ही कहने, कुतुब मीनार तक पहुंच गई आपकी ज़बान तो, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी झुकने के लिए रेडी नहीं होता, टॉलरेट नहीं करता। देखो ऐसी एनर्जी में आ जाते हो, ठीक है। एक अगर आग बबूला हुआ तो दूसरे ने कोई कसर नहीं छोड़ी, पेट्रोल डालें भाई, पानी तो बने ही नहीं <laughs> बुझाने की तो कोशिश की ही नहीं भाई, चले गए सीधा कटघरे में, अदालत में ऑर्डर ऑर्डर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आर्ग्यूमेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों को ही ऐसा महसूस हुआ है बहुत बार कि ये आपसे कुछ छुपा रहे हैं और आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आप उनको बहुत कुछ बताते नहीं हो, ठीक है। क्योंकि ये पर्सन बहुत कम एफर्ट्स दिखाते हैं, क्योंकि ये पर्सन ज़्यादातर आपके भरोसे बैठे रहते हैं, तो आपको भी एक टाइम पे ऐसा लगा कि मुझे क्यों इतना ज़्यादा वो करना है, ठीक है मत करो जी, हम भी नहीं करते। तो मुझे ऐसी एनर्जी नज़र आ रही है। तो दोनों की तरफ से इक्वल इक्वल हुआ है, किसी एक को यहाँ पे ब्लेम नहीं कर सकते क्योंकि ताली एक हाथ से नहीं बजती। द जजमेंट का कार्ड, ठीक है। एक बार कोई चीज़ शुरू हुई है तो वो बढ़ती चली गई है, जैसे पानी में एक पत्थर मारो तो जो रिंग्स बनते चले जाते हैं तो वो चीज़ और बड़ी होती गई है। द हैंगमैन वाली एनर्जी, द स्टार कार्ड की एनर्जी, ऐसा लगता है इस रिश्ते में बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट की ज़रूरत है। एक तरीके से आपके पर्सन समझते हैं कि आप उनकी बात समझते नहीं हो, आप उनका पक्ष समझते नहीं हो, आप सिर्फ अपनी चलाते हो और आप हमेशा उनको फोर्स करते हो, या फिर आप उनका, आप हमेशा चाहते हो कि वो आपके कहने पे चले, आपका दबदबा बना रहे, ठीक है। तो ये पर्सन को इससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, पर ये चाहते हैं कि इनकी भी सुनी जाए, इनकी भी सुनी जाए। इसीलिए आपके पर्सन यहाँ पे हैंगमैन वाली एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है वो जब तक आपसे दूर हैं तब तक ये याद में तो है, चाहते तो हैं आप आओ, ये भी इनके मन में है कि नहीं मुझे जाना है, मुझे बात करनी है, आपकी याद बहुत आती है, पर इस समय अकेले रह के ये सोच रहे हैं कि भाई अभी सही है, वरना पास जाएंगे तो ना जाने क्यों बम वम फूटेंगे। तो अभी ऐसे शांति बनाए रखो, तुम मुझे प्यार से याद करो, मैं तुम्हें प्यार से याद करूं। तो उस चीज़ को ये मतलब कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड कर रहे हैं, लड़ाई को ये फिर से अवॉइड कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये पर्सन ज़्यादातर शांत रहते हैं और इनको ऐसे ही ज़्यादा पसंद आता है। और दूसरी तरफ मुझे लग रहा है कि आपको इस बारे में बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, आपके सिर पे और ज़्यादा गुस्सा चढ़ता जा रहा है कि ये पर्सन कभी नहीं सुधरेंगे, ये पहले भी चुप थे, ये पहले भी एफर्ट्स नहीं करना चाह रहे थे और अब तो इनको बहाना मिल गया, ये अभी भी एफर्ट्स नहीं करने चाह रहे हैं। तो आपके मन में तो यही चल रहा है, मुझे ऐसा लगता है। द स्टार कार्ड आया है, ऐसा लगता है कि आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हो अपने पर्सन से कि ये चेंज होंगे, आपके अनुसार चलेंगे, पर आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि जब तक मुझे बताओगे नहीं तो मुझे सपने आएंगे कि मुझे क्या करना है। मैजिशियन का कार्ड, इट्स अ येस। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपने बहुत एफर्ट्स किए हैं, कहीं ना कहीं ये पर्सन आपका पक्ष समझ रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि आपने ऑलरेडी बहुत टाइम दिया है, आपने ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें उनके लिए की है, बहुत कॉम्प्रोमाइज़ किया है। हो सकता है कि आप एज में उनसे छोटे हो पर उनके बराबरी की मैच्योरिटी है, या फिर ये बोलूँ किसी रिश्ते को लेके कुछ ज़्यादा ही मैच्योरिटी है आप में, कि रिश्ते को संवार के रखना है, कैसे कुछ करना है। तो ये सोच रहे हैं कि क्यों ना इस बार, हमेशा तो वही आते हैं, तो क्यों ना इस बार मैं आने का ट्राई करूँ, क्यों ना मैं आपको स्पेशल फील कराऊँ। तो आपके पर्सन के मन में मुझे यही चल रहा है, यही चलता हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए थोड़ा और चेक करते हैं। डेथ का कार्ड, यहाँ पे हैंगमैन आ गया, यहाँ पे देखिए डेथ का कार्ड। इससे साफ है पुरानी चीज़ों की एंडिंग हो रही है और ये जो एंडिंग हुई है उसी से नई चीज़ें उत्पन्न हो रही है। ओके, मुझे लगता है ये पर्सन ना सोच रहे हैं कि अब तो, अब तक तो आप आए नहीं, तो कहीं ऐसा ना हो कि आप उनका ही वेट कर रहे हो, है ना। तो ये पर्सन आपको बहुत ही प्यार से, प्यार से मनाना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं। एक तरीके से इस पर्सन को कोई भाता नहीं है, भले ही लड़ाई झगड़े हो रहे हो, ओ my god, ten of cups देख लीजिए, भले ही लड़ाई झगड़े हो रहे हो, पर ये पर्सन आपके साथ ही फ्यूचर देखते हैं। इस पर्सन का मन है कि ये आपसे मिले, ये पर्सन चाहते हैं कि दोबारा से चाहे आप लड़ो चाहे कुछ भी करो, क्योंकि ये मिस करते हैं उन सब चीज़ों को। इनको भी अकेला रहना पसंद नहीं है और मुझे ऐसा लगता है कि इनको एफर्ट्स लेने का मन कर रहा है, इनको एक्शन दिखाने का मन कर रहा है, ठीक है। आप लड़ाई भी करते हो लेकिन फिर आपका प्यार भी याद आ रहा है इस पर्सन को, जिसके बिना मुझे लगता नहीं है कि ये रह पाएंगे। किंग ऑफ सोर्ड्स, ओके, जैसे कि मैंने कहा ये पुरानी सारी बातें भूलने के लिए रेडी हैं, मुझे ऐसा लगता है। और आप दोनों के बीच में जो अलग है, जो डिफरेंसेस हैं, वही आप दोनों को बहुत ज़्यादा अलग बनाते हैं दूसरों से। इसलिए मैं सोच रही हूँ आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इस वक्त तो आपके बारे में ही सोच रहे हैं और उनको मन है कि आपके साथ ये एक you know एक रिश्ता ऐसा जोड़े जहाँ पे आप चाह के भी अलग ना हो पाओ। तो जो भी लड़ाई मार कटाई जो भी होगी वो तभी होगी। एटलीस्ट अभी ये है कि अभी लड़ाई हो जाती है तो आप दूर चले जाते हो, पर ये पर्सन सोच रहे हैं तब मज़ा आएगा जब दूर भी नहीं जा पाओगे, एक साथ रहना भी पड़ेगा, एक दूसरे के साथ नहीं रहोगे तो कहाँ जाओगे। तो किंग ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जी, ज़्यादातर जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है इस वजह से आपके पर्सन परेशान थे, पर यहाँ पे न्यू बिगनिंग दिखाई दे रही है क्योंकि मुझे लगता है ये आपको ध्यान से ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो आप ये सब इसीलिए करते हो ताकि इम्प्रूवमेंट हो, ठीक है। Oh my God, engagement, your love life is ascending to a higher level of commitment. मैंने कहा ना, कमिटमेंट तो देना चाहते हैं, ये आपके साथ परमानेंट कमिटमेंट चाहते हैं, कोई टेम्प्रेरी चीज़ ये चाहते नहीं हैं, ना ही ये अभी डेट करने में खाली इंटरेस्टेड है। Higher level, getting to know each other, as you reveal your innermost selves to each other, your bond deepens. देखा, जैसे ही आप एक दूसरे को अच्छी तरीके से जान रहे हो, एक दूसरे का बुरा साइड भी देख लिया, अच्छा साइड भी देख लिया, तो ये चीज़ें आप दोनों को बहुत मजबूत बना रही हैं आगे की ओर जाने के लिए, ठीक है। तो जितना ज़्यादा खोलोगे एक दूसरे को एक दूसरे के सामने, उतना ही ज़्यादा बॉन्डिंग स्ट्रांग होगी। This could be the one, you have already met the romantic partner you seek. हो सकता है कि इन्हीं से ही आपकी शादी हो, इस बात के बहुत चांसेस हैं। 95% केसेस में बता रही हूँ, this could be the one. हो सकते हैं यही आपके लाइफ पार्टनर। और अभी है सेपरेशन, देख लीजिए, जिससे आप दोनों ही सफ़र कर रहे हो। Time apart from your partner is on the horizon, ठीक है। बहुत ज़्यादा सेपरेशन है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा गैप है, जिसकी वजह से आपको बहुत सफरिंग हो रही है और आपके पर्सन भी इसी चीज़ का शिकार हो रहे हैं। मुझे लगता है कि आपसे दूर जाने के लिए ना बहुत ही ज़्यादा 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 शर्मिंदा है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है सबसे पहले दूर ये आपसे खुद ही गए थे, आपने इनको अपने आप से दूर नहीं किया है। देखो, मिलना चाहते हो, एक दूसरे से बात करना चाहते हो, दूरियां ख़त्म करना चाहते हो, मुझे लगता है कि ये पर्सन आपको मिलने के लिए बुला सकते हैं, खुद आपसे मिलने के लिए आ सकते हैं। जिस भी हालत में हो, ये पर्सन एक बार आपको देखना चाहते हैं। बहुत ही इनकी रोमांटिक फैंटेसी सामने आ रही है। ओ my goodness, देख लो, मुझे लगता है कि आप, आपको कबूतर रखना बहुत पसंद है, या कुछ टाइम से सोच रहे हो कि सफ़ेद कबूतर पालने हैं क्योंकि वो लव का सिंबल होते हैं, गुड लक लाते हैं आपके पास। एक चीज़ और भी नज़र आ रही है, आप टेरेस पे जाके बैठते हो शाम को या सुबह जाते हो अर्ली मॉर्निंग, जहाँ पे आप गाने भी सुनते हो, या फिर आपको स्केचिंग करने का शौक़ है, ठीक है, या फिर आप शॉर्ट लव स्टोरीज़ देखते हो और आपको ऐसा लगता है यार ये लव स्टोरीज़ सच होती हैं, काश मैं भी अपने पार्टनर, देखो 9 और 6 दोनों अपोजिट नंबर है, they also want to be with you, आपको भी उनका बिल्कुल इंतज़ार है। मुझे लगता है कि आप भी रोमांटिसाइज़ कर रहे हो कि वो आपको किस करें। पहली हो सकता है आपकी फ़र्स्ट किस आपको याद आ रही हो और आप उस चीज़ को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हो, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। देखिए कितनी रोमांटिक एनर्जी है, जैसे कि मैंने बोला नंबर 8 इनफाइनाइट, आपके मन से जा ही नहीं रहे हैं वो, ठीक है, ना ही आप इनके मन से जा रहे हो। ऐसा लग रहा है कि दोनों ही एक दूसरे के पास आना चाहते हैं, अब तो क्रेविंग स्टार्ट हो गई है। माय गुडनेस, देख लीजिए किस टाइप की वाइल्ड एनर्जी है। कितना भी लड़ेंगे, कुछ भी करेंगे, लेकिन लास्ट में they can't survive with each other. कितना भी कोई भी एक दूसरे को हर्टफुल बोल ले, कितना भी कोई किसी को you know अलग हो जाए या कहीं पे भी जाए, कुछ भी हो, पर ये किसी भी हालत में हमेशा आपका साथ चाहते हैं, दोबारा चाहते हैं। मतलब it's like a sweet pain, ठीक है। आपको तकलीफ़ भी हो रही है पर आप उसको चाहते भी हो।
माय गुडनेस, ये चाहते हैं तुम पर सिर्फ मेरा ही हक है, मेरे अलावा ना तुम अपने आप को किसी के सामने कभी खोलना, ना किसी के सामने एक्सप्रेस करना। जैसे भी हो मेरे लिए आप परफेक्ट हो, ये कह रहे हैं। आपकी सारी इम्परफेक्शंस, ओ माय गुडनेस, देख लीजिए जो भी ये सोच रहे हैं आप समझ गए होगे, ठीक है। They want to make love to you, इस बारे में पूरी तरीके से श्योरिटी है इनके दिमाग में। कुछ और कार्ड्स ले लेते हैं और इस रीडिंग का फाइनल कंक्लूजन बताते हैं आपको। लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बताइएगा कैसी लग रही है या आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स जो काफ़ी दिनों से उनके मन में चल रही है। ओ माय गॉड, कंप्लीशन, देखो अभी ये अधूरा महसूस कर रहे हैं आपके बिना, ठीक है। तो एक, एक पार्ट रह गया है उनका जो कंप्लीट नहीं हुआ, जिसे आप ही ठीक कर सकते हो। सीजोफ्रेनिया, इससे, इससे साफ पता चल रहा है कि इस पर्सन को हमेशा डर लगा रहता है, आपसे दूर जाने का डर, चीज़ें ख़त्म होने का डर, उस चीज़ को ये ओवरकम करना चाहते हैं। देखो अंडरस्टैंडिंग, मैंने कहा ना, ये सुनेंगे आपके बारे में, ये आपका पर्सपेक्टिव जान रहे हैं, आपका मकसद समझ रहे हैं, आप दिल से बुरे नहीं हो, बस इनको डांटते हो, बस यही बात है। ब्रेक थ्रू, जो चीज़ें भी इनको रोक रही है आपके पास आने से, चाहे वो नेगेटिव इमोशंस है, कुछ भी है, उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं ये पर्सन। सोच रहे हैं कि पुरानी बेड़ियाँ तोड़ना है और अपने आप को आज़ाद करना है, दोबारा से एक नई शुरुआत करनी है। देखो मोमेंट टू मोमेंट, देखा ये रह नहीं पा रहे हैं, कभी आपके बारे में सोचते हैं, कभी फिज़िकली, कभी मेंटली, कभी इमोशनली, ओवरऑल पूरी तरीके से आपके ख्यालों में खोए हुए हैं। पूरी तरीके से मुझे लगता है they miss you a lot, हर तरफ से, physically, mentally, emotionally, as a partner, as a friend, they want you back, they really really want you back. ये रीडिंग कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। न्यू चैनल का लिंक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पे भी अपना प्यार जताना मत भूलिएगा। इस रीडिंग के नीचे आपके कमेंट्स का मुझे हमेशा से इंतज़ार रहेगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you, love you all, bye bye.